नमस्कार दोस्तों, यदि आप लोग भी bihar daroga के पीटी का एग्ज़ाम दिए हैं और इसके रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि यदि आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस एग्ज़ाम के रिगार्डिंग कोई भी न्यूज़ अपडेट आता है तो सबसे पहले मैं आप लोगों के लिए लेकर के आता हूँ। इसके साथ ही इसकी मेंस के एग्ज़ाम को लेकर के जितना भी महत्वपूर्ण टॉपिक है सबका पीडीएफ नोट्स बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड कराऊंगा। तो देखिए दोस्तों, अब हम लोग वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, इसका रिजल्ट कब आएगा ये एक बहुत बड़ा सवाल है। आज जो स्टूडेंट हैं वो काफ़ी दिनों से इंतज़ार कर रहे हैं कि इसका रिजल्ट कब जारी किया जाएगा। इसका रिजल्ट जारी करने में आखिर इतना देरी हो क्यों रहा है? तो दोस्तों मैं आप लोग को बता देना चाहता हूँ, आप लोग जैसा कि जानते भी होंगे, जब इसका पीटी का एग्ज़ाम हुआ था तब जो है दोस्तों इसका पेपर लीक का जो है मुद्दा है काफ़ी ज़्यादा आपको गर्मा गया था। बहुत लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे कि इसका जो पेपर है सो रद्द कर दिया जाए और इसके रिजल्ट के ऊपर में केस भी दर्ज कर दिया गया है। आप लोग जैसा कि देखे होंगे कि एक स्टूडेंट जो है वो भी गिरफ्तार हुआ है, एक दरोगा जो है वो लगभग आपको एग्ज़ाम के 18 दिन बाद जो है इस पर में केस दर्ज कर दिया गया है। तो इसी कारण से इसका रिजल्ट जो है सो डिले हो रहा है। लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि सरकार जो है पूरा चाह रही है जो इसका exam cancel नहीं हो और इसका रिजल्ट जो है जल्द से जल्द जारी कर दे। तो ऐसा माना जाता है कि एक हफ्ता के अंदर में आप लोगों का जो रिजल्ट है वो आ सकता है। अगर धांधली एग्ज़ाम में नहीं हुआ है तो वैसा ही कट ऑफ जाएगा जैसा कि कट ऑफ में आप लोगों को पिछले वीडियो में बताया था। अगर धांधली अगर इसमें एग्ज़ाम में हुआ हुआ है तब इसका कट ऑफ जो है सो बहुत ही ज़्यादा आगे भाग जाएगा। तो एक्चुअली में क्या सच में पेपर लीक हुआ था या फिर नहीं हुआ था? कुछ लोगों का कहना है कि पेपर लीक हुआ था लेकिन एग्ज़ाम के बाद, वहीं कुछ लोगों का कहना है कि पेपर लीक हुआ था एग्ज़ाम से पहले। तो देखिए दोस्तों आगे क्या होता है, एग्ज़ाम रद्द होता है या फिर रिजल्ट जारी होता है, इस पर कुछ कहा नहीं जा सकता है। लेकिन यदि रिजल्ट जारी होगा तो अगले सात दिन के अंदर आप लोगों का रिजल्ट जारी हो जाएगा। तो आप लोगों का क्या कहना है कि exam cancel होना चाहिए या फिर नहीं होना चाहिए, आप लोग कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, नहीं अच्छा लगा है तो डिसलाइक कीजिए। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।